और भैंस ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ तो जी बर्फ़ देखनी है ना, ये देखिए। <laughs> So this is the way. और यहाँ से आपको सीधा जंजैली वाले रोड पे जाना है, देवीदड़ वाले रोड पे। ये सामने आपको रोड दिखेगा, इस वाले रोड पे नहीं जाना है और डायरेक्टली आगे से जाएंगे। आगे मैं आपको बता देता हूँ कहाँ से जैसे जैसे जाएंगे हम। तो जी आपको ये वाला रास्ता लेना है ऊपर देवीदड़ वाला, और यहाँ से सबसे नज़दीक पड़ता है। और कमरूनाग भी यहाँ से कुछ किलोमीटर रहता है और शिकारी देवी यहाँ से 31 किलोमीटर है। तो ये सबसे ईजीएस्ट वे है, जंजैली होके ना जाएं तो वो चीज़ बेटर में बेटर रहता है। और अभी जो है मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुका है, हवा वगैरह काफ़ी ज़्यादा चल रही है, तूफ़ान आ चुका है अभी। और आगे जैसे से आपको बता देता हूँ कि आगे जैसे बहुत ही ज़्यादा मौसम ख़राब दिख रहा है मुझे। और ये साइड चेक कीजिए, ये ऊपर वाला एरिया जो है यहाँ पे लग रहा है कि पूरी बारिश वगैरह हो रही है। बट देखते हैं अब कितनी देर में पहुँचते हैं ऊपर। जैसे देवीदड़ से लग जाएगा पता कि वहाँ पे बारिश वगैरह हो रही है कि नहीं हो रही है। बट फ़िलहाल के लिए तो बस ये है कि हम टाइमली पहुँच जाने चाहिए। और मुझे तो लग रहा है कि भाई बारिश होना चालू हो गई है ऊपर। चलो देखते हैं अब आगे जाके क्या बनता है। भाई साहब इस बस वाले से ना मैं कब से पास ले जा रहा हूँ और ये पास ही नहीं दे रहा था यार। मतलब देवदार के पेड़ और नीचे देखिए पूरे खेत वगैरह, हाय हाय हाय, मतलब यहाँ पे आना ना जन्नत है एकदम, एकदम से देवदार के पेड़ दिख के। एक बात तो है, मतलब ऐसे वाले एरिया में आके ना बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलता है, मतलब मज़ा आ जाता है ज़िंदगी में। आप लोगों ने बहुत जगह ट्रैवल की होगी, पर कुछ ऐसी जगह होती है जो बहुत कम लोगों ने देखी होती है। हिमाचल में तो चलो बहुत सारे लोगों ने देखा होगा देवीदड़ और शिकारी देवी, बट हिमाचल से बाहर लोग मनाली वगैरह जाते हैं, शिमला जाते हैं, तो उससे बेटर ये है कि आप ऐसी जगह पे आइए और बहुत ही नज़ारा आता है मतलब यहाँ पे, और फील अच्छा है, मतलब यहाँ पे घूमने का फील अच्छा है। आप पेड़ देखिए कितने बड़े बड़े पेड़ हैं, बहुत सारे पुराने पेड़ होते हैं ये तो।
तो जी अभी यहाँ से आप ऊपर देखिए, ये जो जालियाँ वगैरह दिख रही हैं ना आपको, ये सारे सेब वगैरह के पेड़ लगे हुए हैं यहाँ पे। और यहाँ से मुझे लगता है ये काफ़ी ज़्यादा हाइट है, तो यहाँ से सेब वगैरह की खेती स्टार्ट हो जाती है। काफ़ी अच्छी, मतलब ऐसा कि ठंडे इलाके में जितने ज़्यादा सेब उगते हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो जी ये ब्यूटी चेक कीजिए आप, मतलब ये आप नीचे देख रहे हो ना, ये सारे मटर वगैरह लगाए हुए हैं और यहाँ पे आलू वगैरह की खेती हुई है। और ब्यूटी चेक कीजिए मेरे भाई, मतलब बहुत ही तगड़े वाला लोकेशन है यहाँ पे। और हमारा सामान कुछ इस तरह से लोडेड है। पहले तो ये सीधा था, अब ये थोड़ा टेढ़ा हो गया है। चलो थोड़ी देर में पहुँच ही जाएंगे वैसे भी ऊपर। ओके, सो अभी हम पहुंचने वाले हैं देवीधर। तो थोड़ा सा ऐसा है कि धूल वगैरह काफ़ी थी रास्ते में, हमने शूट वगैरह नहीं किया हुआ था उस टाइम। और इस तरह से अपनी बाइक पूरी लोडेड है और कुछ ही देर में मतलब ऐसा है कि थोड़ा सा मुंह वगैरह धो लेते हैं। यहाँ पे नेचुरल वाटर मिल रहा है तो नेचुरल वाटर में धो लेते हैं मुँह, और क्या जाता है अपना तो।
ना तो ये बंद ही करता कैमरा।
चल तो कुछ नहीं है तेरा तो।
कि यही बंद ही रही।
हाँ तो जी अभी ना बहुत ज़्यादा चिल्ड वाटर है, मतलब ऐसे कि नेचुरल वाटर के सोर्स से चले हुए हैं यहाँ पे। तो लोग ये पानी जो है खेतों में यूज़ करते हैं और यहाँ पे कोई भी ऐसा कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। मतलब ऐसा है कि शहर वगैरह में तो ऐसा होता है कि गंदा पानी मिलता है, तो यहाँ पे तो बिल्कुल नेचुरल वाटर है। तो मुंह वगैरह धोना तो बहुत ही बढ़िया, मतलब बिल्कुल ना एकदम से फ्रेश हो गया है, मतलब पूरा हिसाब किताब। अब चलते हैं थोड़ा आगे, जैसे रील वगैरह शूट करेंगे तो रील देखने के लिए तो VHK vlogs के नाम से आपको इंस्टाग्राम पे आईडी मिलेगी, ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। गाड़ी आ रही है। ओ भाई साहब क्या नज़ारा है यार, मतलब ना दिल खुश हो रहा है यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया लग रहा है, बहुत ही बढ़िया नज़ारा आ गया, मतलब एक नंबर है। ये जो पीछे बैठा हुआ है ना, ये रील्स बनाने में डटा हुआ है। तो भाई साहब क्या क्या मतलब क्या देख के जा रहा हूँ मैं, मतलब यहाँ पे। और इस वाले रोड से ना मैं पहली बार ही विजिट कर रहा हूँ shikari devi temple. और ये जो बहुत ही तगड़े वाला मतलब रोड है यहाँ पे, तो देखा जाए तो अब थोड़ा सा ख़राब है बट चलेगा इतना तो, मतलब हमें कोई ज़्यादा फील नहीं होता क्योंकि हमारी साइड में तो रोड वैसे भी ज़्यादा ख़राब है। तो ये तो बाइक के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रोड है। तो जी ये है देवीधड़ का वाला रास्ता, और थोड़ा सा खराब क्या
ठीक है।
तो क्या करिए।
सो जी देखिए हम इस वाले रोड से आए हुए हैं, कुछ इस तरह से यहाँ पे रोड है और काफ़ी बुरा भी है और काफ़ी अच्छा भी। 50 किलोमीटर कम करना है आपको तो उस चीज़ के लिए ये बेटर है, मतलब 50 किलोमीटर कुछ नहीं होता है और बढ़िया मतलब अच्छे से ट्रैवल कर रहे हैं हम। और यहाँ पे ना ये जो आपको पिंक पिंक फूल दिख रहे हैं ना, ये इनकी चटनी वगैरह बनती है, बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनती है। तो जी अभी मैं बता दूँ आपको, हम जाएंगे ये वाले रास्ते से, मतलब ये रोड बना हुआ है एक्चुअल में। और नीचे का देखिए नज़ारा भाई, क्या चीज़ है। ऊपर ये जो साइड में आपको दिख रहा है ना पत्थरों के बीच में ये बर्फ़ जमी पड़ी है यहाँ पे। अभी काफ़ी ज़्यादा ठंड है, मेरे को ठंड लगना स्टार्ट हो चुकी है, बट कपड़ा भी नहीं निकालूंगा, मतलब ऊपर ही डालूंगा जो भी है। बट काफ़ी तगड़ा वाला सीन है यार। हाफ टैंक तो यहीं पे ही हो गया। यहाँ पे ना सनसेट दिख रहा है, बहुत ही प्यारा सनसेट है, बट अभी ये जो है कैप्चर करने की हालत में नहीं है भाई साहब। ओ यार भैंस, ओ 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 उतरना पौना, बैठ रहे वाला पैर रखे पर बाहर है भाई साहब, बाइक ना ऊपर उठ रही है। इतना तगड़ा एडवेंचर नहीं किया मैंने, कभी भी नहीं किया है। यहाँ पे ना थोड़ी देर पहले बारिश वगैरह हुई है, थोड़ी थोड़ी बूंदें दिख रही है, क्योंकि अभी तक कोई भी गाड़ी वगैरह यहाँ से पास नहीं हुई है। तो ऐसा ऐसा सीन है यहाँ पे। बोल तो मैं बहुत रहा था कि मतलब रोड काफ़ी अच्छा है, बट यहाँ पे आके मुझे लग रहा है कि भाई <laughs> यहाँ पे आना तो खतरे से खाली नहीं है। अभी हम पहुंच चुके हैं बर्फ के पास में। अगर जिन्होंने गर्मियों में बर्फ नहीं देखी है वो यहाँ पे देखिए, हम दिखाएंगे। और नीचे से आए हुए हम अभी। अरे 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 अरे, तो जी बर्फ़ देखनी है ना, ये देखिए। <laughs> बढ़िया, मतलब गर्मियों में बर्फ़ दिख रही है यार, और क्या चाहिए। और मैं बताऊँ आपको कहाँ से आए हुए हैं हम अभी। ये जो नीचे दिख रहा है ना आपको रोड, अरे ढांक बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, तो कुछ इस तरह से जिग जैग वाला रोड है। भाई साहब ठंड है, बहुत ही तगड़े वाली ठंड है। अभी जल्दी जल्दी निकलते हैं और मतलब ऐसा है कि टाइम बर्बाद नहीं करेंगे अभी। अभी camp भी अपना पूरा सेटअप करना है, मुझसे तो बोला भी नहीं जा रहा है। अभी तो ठंड भी लगने लग गई है और यहाँ पे ऑक्सीजन लेवल भी थोड़ा कम रहता है, तो ऑक्सीजन लेवल मैं इसमें स्मार्ट वॉच में चेक कर लूँगा, अभी नहीं करूँगा, बाद में जैसे करता हूँ। थोड़ी सी ऊपर कर लूँ। बैटरी कितनी परसेंट ही पढ़ वाला जे थी पढ़ 38।
33।
भाई लोकेशन चेक कीजिए, ये बात बंतों ने टेंट वगैरह लगा के रखा हुआ है यहीं पे, इन्हें टेंट लाए रहा है। ठंड है यहाँ पे और नीचे देख सकते हो आप बर्फ पड़ी हुई है अभी भी। और अभी ऊपर जा रहे हैं, ऊपर देखते हैं camping साइट मिलती है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे लोगों ने लगाया हुआ है नीचे camp, यहाँ पे ही लगाएंगे बढ़िया से सेटिंग करके। चलते हैं। तो बड़ा ट्रैवल है पर
कर दो बंद।
तो जी अभी अपना camp सेटअप हो चुका है प्रॉपरली और सामान वगैरह रख रहे हैं। बहुत ज़्यादा सामान है वैसे तो रखना भी मुश्किल हो जाएगा वैसे। और लोकेशन काफ़ी प्यारी मिल गई यहाँ पे और सब बढ़िया है अभी ना, सही चल रहा है। तो अभी के लिए तो बस ये थोड़ा सा अपना सेटअप वगैरह करते हैं, फिर उसके बाद करते हैं अपनी तैयारी। खाना पीना तो हमें यहाँ पे पीछे एक ढाबा है, वहाँ पे मिल जाएगा और बढ़िया से एंजॉय करेंगे, आपको भी बताते हैं।